फ्रेंड्स, अक्सर आप लोग मुझसे पूछते हैं कि सर हम कौन सी सिलाई मशीन लें, कौन सी कंपनी की मशीन बेटर रहेगी, आप हमें सजेस्ट कीजिए, छोटी मशीन लें, अम्ब्रेला लें या इस टाइप की इंडस्ट्रियल मशीन लें। तो आज मैं आप सभी के सामने पहली बार एक इंडस्ट्रियल मशीन का रिव्यू करने वाला हूं, जिसमें मैं यहां पर चेक कर रहा था। सबसे पहले जैसे मैंने यहां पर एक कपड़ा लिया, ये जो कपड़ा है ना, ये लाइक्रा या लैलोन कपड़ा जो आप देखते हैं ना, उस टाइप का कपड़ा है, जिसमें नॉर्मल जो मशीन्स होती हैं उसमें ना ये टप्पा मारता है, सिलाई अच्छे से चलती नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको चला के दिखाता हूँ, इसकी स्पीड देखिए आप, ये देखिए कितनी स्पीड है इस मशीन में, वो देखिए। और उसके बाद मैं आप लोगों को कुछ कुछ चीज़ें और बताऊंगा। यहाँ पर इसकी सिलाई की फिनिशिंग देख सकते हैं, कहीं पर भी ये टप्पा नहीं मार रहा है। अब आप लोगों को मैं इस मशीन का कंप्लीट रिव्यू दूं उससे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि ये जो मशीन है ये डायसेन कंपनी की मशीन है, यहाँ पर लिखा हुआ है, देख सकते हैं। मशीन पर भी इसकी पूरी ब्रांडिंग दी हुई है, इसमें भी दिया हुआ है, नीचे भी दिया हुआ है। तो सारी चीज़ों को मैं आप लोगों को दिखाऊंगा एक एक करके, और इस मशीन को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको ये मशीन खरीदना है तो आप कैसे खरीद सकते हैं, सब कुछ मैं बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, इस मशीन में ना चार बटन दिए हुए, एक पी, एस और उसके बाद ये बड़ा सा डिस्प्ले यहाँ पर दिया हुआ है, जिसमें आपको सारी चीज़ें ईजिली समझ में आ जाएंगी। और ये दो बटन अप एंड डाउन के दिए, इससे आप स्पीड को कम या ज़्यादा करेंगे। मैं आपको दिखाता हूँ, इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है ये चार हज़ार की है, ठीक है, और मिनिमम जो स्पीड है वो दो सौ की है। चार हज़ार इसकी मैक्सिमम स्पीड है, मतलब आप समझ सकते हैं जो मैंने आपको अभी चला करके दिखाया वो चार हज़ार पे ही था। अब यहाँ पर मैं आपको दो सौ पे चला के दिखाता हूँ, दो सौ पे ये किस तरह से चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रकार से हम इसको रखते हैं और इसको चलाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, इतना स्लो आप इसको चला सकते हैं, बहुत ही स्लो, क्योंकि कई लोगों को होता है ना कभी-कभी बहुत ज़्यादा स्लो चलाने की ज़रूरत पड़ जाती है, या बिगिनर्स ज़्यादा स्पीड नहीं चलाना चाहते, तो उनके लिए भी ये मशीन बेटर है। देख सकते हो कितना स्लो ये मशीन चल रहा है, आप पैडल को कितना भी लगाओगे फिर भी नहीं चलेगा इससे ज़्यादा, ठीक है। अब उसके बाद जैसे मान लो आपको स्पीड बढ़ानी है तो ये आप प्लस का ये एरो ऊपर का है, इसको आप इस तरह से दबाते जाएंगे, आपकी स्पीड बढ़ती जाएगी। जैसे मैं आपको हज़ार पे चेक करके दिखाता हूँ, ये देखिए हज़ार पे इतना चलेगा। नॉर्मली जो सीखने वाले हैं उनके लिए बहुत ही बढ़िया है, आप हज़ार बारह सौ के रेंज में इसको चला सकते हैं। अब बात आती है यहाँ पर दो और बटन्स दिए हुए हैं, तो इन दोनों बटनों का भी मैं आपको खेल समझाता हूं कि इसका क्या मतलब है। तो ये जो बटन है ना, ये यहाँ पर जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे उसके बाद देखना यहाँ पर एक नीडल का ऑप्शन आता है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि ये जो नीडल है वो कपड़े के नीचे रुकेगा। जैसे अभी यहाँ पर देखेंगे आप, जो नीडल है वो ऊपर रुकी हुई है, सुई है ना। अब मैं इसको चला के जब भी रोकूंगा तो नीडल कपड़े के अंदर ही रुकेगी, ये इसमें खास बात है। एक बार और ट्राई करते हैं, ये देखो, तो ये इस तरह से आप करेंगे, ये देखिए एक बार और दिखाता हूँ। जब भी रोकोगे, कितना भी स्पीड में कितना भी स्लो, नीडल हमेशा अंदर रुकेगी। वहीं अगर आप इसको और प्रेस करेंगे तो यहाँ पर एक शाइन आएगा नीडल का जो कि ऊपर है। अब आप जितना भी चलाओगे उसके बाद जब भी रोकोगे तो ये नीडल आपकी ऊपर रुकने वाली है, ठीक है। ये देखो, फिर से ऊपर ही रुका। तो ये इसमें फंक्शन है, आपने जैसा सेट किया वैसा होगा। उसके बाद एक बटन यहाँ पर और है, ये बटन क्या कहता है, इसका क्या मतलब है? तो आप जब इसको इस तरह से प्रेस करेंगे ना तो यहाँ पर देखो इसका साइन आ जाता है। इसका मतलब क्या है कि जब आप इसको चलाएंगे तो आपकी जो मशीन है ना वो पहले आप एकदम गौर से ध्यान से देखना, पहले एकदम स्मूथ मतलब एकदम हल्का चलेगी, ये देखो, उसके बाद ये स्पीड पकड़ती है। अभी आपको नॉर्मल में नहीं समझ आ रहा होगा, मैं इसका स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ा देता हूँ तब आपको ये ईजिली समझ में आएगा। जैसे मान लो हमने इसका स्पीड जो है वो तीन हज़ार पे इकतीस सौ पे सेट कर दिया, ठीक है। अब इसको हम रिपीट करते हैं और ध्यान देना ये पूरा लाइक्रा कपड़ा है ना, ये देखो इसमें कितना तनाव है, जो लाइक्रा कपड़ा लेलोन कपड़ा आप बोलते हैं उस टाइप का कपड़ा है। तो जैसे अब यहाँ पर हम चलाएंगे, ये देखो थोड़ा स्लो चला, अब देखो स्पीड एकदम से बढ़ गई। होता है ना कि बहुत सी बार कि हम जब मशीन को चला रहे होते हैं और जब मशीन हम स्टार्ट करते हैं तो हमको चाहिए होता है कि मशीन थोड़ा शुरू में धीरे चले, उसके बाद स्पीड पकड़े, तो ये वो वाली फंक्शन है। शुरू में तो आपका मशीन धीरे चलेगा, उसके बाद आपका जो मशीन है वो एकदम से स्पीड पकड़ लेगा। अब यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि ये P और S का मतलब क्या है। तो ये जो P है इसको हम बोलेंगे प्रोग्रामिंग और S का मतलब है सेलेक्ट या फिर सेव। जैसे यहां पर मैं आप लोग को एक चीज बताता हूं, ये सबसे पहले मैं S बटन की वैल्यू आपको समझाता हूं। जैसे अभी हमारा मशीन कितने पे है, ये तैंतीस सौ पे है, हमने चलाया तैंतीस सौ पे ये चल रही है, लेकिन आपको लगेगा कि तैंतीस सौ पे चल रही है लेकिन एक्चुअल में नहीं चल रही है। क्यों, मैं आपको बताता हूं। ये आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा। जैसे मान लो हमने इसका टॉप स्पीड रख दिया, ये टॉप स्पीड इसकी कितनी हो गई चार हजार। अब आप इसको चलाएंगे, देखो कोई फर्क पड़ा नहीं पड़ा। तो कब फर्क पड़ेगा, जब आप इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करेंगे तो ये जीरो पूरा नहीं आधा लिखा हुआ इस तरह से ये जीरो घूमेगा, और जब घूमेगा ना तब ये देखो अब ये चार हजार पे आ गई, तो वो आपको देख के ही समझ में आ जाएगा। ये देखिए फुल स्पीड पे है। अब यहाँ पर हमने इसको कर दिया दो सौ, ठीक है। अब आप बोलेंगे हमने तो सर दो सौ कर दिया लेकिन ये तो चार हजार पे ही चल रही है। तो आपको क्या करना है, जब भी जो भी सेलेक्ट करना है उसके लिए एस दबाना है। एस दबाने के बाद ये जीरो आपका जब गोल गोल घूमेगा तब आप इसको चलाएंगे। अब देखिए ये अब दो सौ पे चल रही है, है ना। मतलब अगर आपने सेलेक्ट नहीं किया है तो ये दो सौ पे नहीं चलेगी। जैसे अभी दो सौ पे चल रही है, ये देखो ये दो सौ पे चल रही है। अब बोलेंगे सर हम तो इसको चेंज कर रहे हैं, फिर भी ये चेंज नहीं हो रही है। तो ये चेंज कब होगा, ये एस बटन जब आप दबाएंगे वहां पर जीरो ऐसे घूमेगा तब ये चेंज होगा। ये देखिए, ठीक है। तो इस एस बटन का ये काम है, किसी भी प्रोग्राम को सेलेक्ट करना या किसी भी सिलाई फंक्शन को सेलेक्ट करना या उसको सेव करना, ठीक है। अब पी का मतलब क्या है, इसको मैं आप लोगों को समझाता हूं। तो पी में देखना, जैसे ये पी बटन को आप दबाएंगे पी जीरो वन, तो पी जीरो वन आपका नॉर्मल स्टिचेस के लिए है। जैसे ही आप पी जीरो वन पे आए, इसको सेलेक्ट कर दिए, उसके बाद ये आपका स्पीड, आपने स्पीड को सेट कर दिया, सेलेक्ट कर दिए, उसके बाद जब आप चलाएंगे तो ये नॉर्मल है, ठीक है। उसके बाद जैसे मान लो आपने पी बटन को दबाया तो ये आप अच्छे से इसको चला पा रहे हैं। अब वापस से पी बटन को दबाते हैं, ये पी जीरो टू है। अब यहाँ पर ये पी जीरो फोर है, तो इसका क्या मतलब है, जैसे सिलाई मशीन्स जो होती हैं उसमें जब आप स्टिच करते हैं तो यहाँ पर देखना, ये जैसे हमने सेलेक्ट किया ये 200, 250, 300, तो ये आपकी डायरेक्ट आरपीएम पकड़ेगी। यहाँ पर 300 लिखा है मतलब ये 3000 आरपीएम पे चलेगी, 200 में 250 लिखा है मतलब 250 पे चलेगी, 200 करोगे तो सीधा 2000 पे चलेगी। तो ये सारे शॉर्टकट्स हैं, मतलब स्लो का काम नहीं, डायरेक्ट स्पीड में। अब आते हैं हम पी जीरो फाइव पे, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर देखो ये 5 4 3 2 1, तो जैसे एक पे हमने दबाया तो ये मशीन आपकी थोड़ी स्लो चलेगी, उसके बाद स्पीड। 2 किया मतलब 2 टाके लेगी स्लो में, उसके बाद स्पीड। 3 किए, अब इसके बाद 3 टाके लेगी, उसके बाद फिर स्पीड। तो ये इस तरह से ये वर्क करती है। आई होप आप लोगों को ये चीजें, इसका पूरा प्रोग्रामिंग समझ में आ गया होगा। अब देखो मैंने यहाँ पर एक कॉटन फैब्रिक लिया है, कॉटन में कितना जबरदस्त ये मशीन चलता है ये मैं आप लोगों को थोड़ा सा डेमो दिखाता हूँ। ये देखिए इस तरह से हमने रखा, उसके बाद हम इसको फोल्ड करके जब चलाएंगे ये काफ़ी ज़्यादा स्पीड है ये मशीन। ये देखो जैसे आपको फोल्ड करना है उस टाइम पे आप बहुत ज़्यादा स्पीड चला सकते हैं, कपड़े को ज्वाइंट करना है उस टाइम पे बहुत ज़्यादा स्पीड चला सकते हैं। तो ओवरऑल मैं आपको कहना चाहूँगा कि जैसे आप इस मशीन का यूज़ करके अगर आप कपड़े बनाते हैं तो आप जैसे मान लो नॉर्मल मशीन से सिलाई करके जिस कपड़े को आप आधे घंटे में बना रहे हैं ना, ये 15 मिनट में बन जाएगा। ये मेरा कमिटमेंट है, क्योंकि इसमें स्पीड बहुत ज़्यादा है। और आप सिलाई की फिनिशिंग देख सकते हैं, अंदर बाहर मैंने यहाँ पर सिलाई किया हुआ है, अंदर अलग धागा है, बाहर अलग धागा है, तो ये इस टाइप से इसकी फिनिशिंग है। अब यहाँ पर मैं कुछ और चीज़ें आपको बताता हूँ। आपके मन में डाउट आ रहा होगा कि ये मशीन इतनी तो भग रही है लेकिन ये चल कैसे रही है। तो यहाँ पर देखना नीचे इसका ये पैडल दिया हुआ है, ठीक है। ये पैडल का भी अपना एक काम है, जैसे आप इसको इस तरह से रख के चलाएंगे तो ये देखिए, मतलब इधर जब आप प्रेस करते हैं तो आपकी मशीन चलती है, है ना। जितना जोर से प्रेस करेंगे उतना ज्यादा स्पीड से चलेगी, ठीक है। और उसके बाद आपको इसको रोकना है तो आपको इधर प्रेस करना पड़ेगा। लाइक जैसे मैं बोल सकता हूं कि जैसे कार वगैरह में होता है ना एक्सीलेटर, जैसे हमने दबाया चलना शुरू, ये देखो ये इसका एक्सीलेटर है। और ब्रेक क्या है, इधर रोकोगे तो ये ब्रेक है इसका, ठीक है। ऐसे आप चला रहे हैं, ऐसे इधर दबा दोगे तो रुक जाएगी। अब यहाँ पर ये जो चीज है इसके बारे में मैं आपको समझाता हूँ ये क्या है। तो आप देख रहे होंगे मैं कहीं पर भी कपड़े को मोड़ने के लिए, silai machine घुमाने के लिए मैं कहीं पर भी प्लेजर उठाने वाला जो यूज नहीं कर रहा हूँ। तो ये जो चीज है ना ये वही है, ये देखो ये प्लेजर आपका पैर से ही उठा देता है। आप इसको नॉर्मली ऐसे चलाते रहेंगे, आपको जरूरत पड़ी आपने प्लेजर को उठा लिया, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको ये जो चीज जैसे आपको यूज नहीं करना, तो प्लेजर उठाने का पीछे एक और दिया हुआ है, ये मैं दिखाता हूँ। जैसे ये जो चीज है इसको आप ऐसे ऊपर करेंगे तो प्लेजर आपकी उठ जाती है। नॉर्मल जो मशीन होती है उसमें इस तरह से उठाने का दिया होता है, इसमें आप ऐसे करोगे उठ जाएगी प्लेजर। अब ये तो हो गया प्लेजर का। अब मैं आप लोगों को इसके कुछ और फंक्शंस बताता हूं। जैसे यहां पर हम इस सिलाई को पहले कंप्लीट करके कपड़ा बाहर निकालते हैं, ठीक है। आप स्पीड देखिए, स्पीड ज़्यादा होगी तो आपकी जो मशीन है वो ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करेगी।
इसका मैं सबसे पहले आरपीएम थोड़ा सा कम कर लेता हूँ क्योंकि ज़्यादा स्पीड में आपको नहीं समझ में आएगा, मैं थोड़ा स्लो करके बताता हूँ। ये देखिए, नॉर्मली हमने यहाँ पे चौदह सौ पे सेट कर दिया, ठीक है। अभी बार बार हम कपड़े को फोल्ड करके चला रहे हैं, अब नॉर्मल कपड़े पर चलाएंगे। ये देखिए, ये देखिए कितना स्मूथ और कितना शांत है, कोई आवाज़ नहीं है इसमें। अब मैं आपको क्या बता रहा था, इसका क्या महत्व है। जैसे नॉर्मल जो बाकी इंडस्ट्रियल मशीन होती है, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, इसको इंडस्ट्रियल मशीन के नाम से जाना जाता है। डाइसन इसकी ब्रांड है। और ये जो चीज़ है, ये नॉर्मल जो मशीन्स होती है बाकी कंपनियों की, उसमें इसको एक हाथ से घुमाना बहुत डिफिकल्ट कर देता है, है ना। आपने बाकी मशीनों में देखा होगा, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। ये देखो यहाँ पर नंबरिंग दिया हुआ है, एक दो तीन चार पाँच, तो ये क्या है, इसके टाके हैं। जैसे एक पे हम इसको लेके गए, बस ऐसे करना है, छोड़ देना है। अब आप इधर चला के देखोगे कितने छोटे छोटे टाके आ रहे हैं, यहाँ पर देखो। अब मैं इसको लेके चलता हूँ दो नंबर पे, अब आप देखेंगे इसके टाँके बढ़ गए। अब हम इसको लेके चलते हैं तीन नंबर पे, तो देखो टाँके और बढ़ गए। चार नंबर पे ये देखिए, पाँच पे चलते हैं, ये देखो ये इस तरह से। और यहाँ पर देखो ये कच्चा करने के लिए इतने बड़े बड़े टाँके इसमें दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये जो है ये टाँकों को सेट करने के लिए एक से लेके पाँच नंबर तक की स्टिचेस इसमें दी हुई हैं, ठीक है। अब आते हैं हम इसके और एक मज़ेदार पॉइंट पे। जैसे हमको मशीन को कभी-कभी क्या होता है, रिवर्स करना पड़ता है या स्टिच को लॉक करना पड़ता है, तो ये यहाँ पर बड़ा सा हैंडल दिया हुआ है। जैसे आप चला रहे हैं, ये आपने पीछे कर लिया, आगे कर लिया, पीछे कर लिया, ये देखो, ठीक है। ये इस तरह से आप इसमें पूरा आगे पीछे कर सकते हैं, सिलाई को लॉक कर सकते हैं, ठीक है। देखो कितना मजबूती से यहाँ पर ये लॉक करके लाया, ठीक है। अब ये इतना तो हो गया। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ। जैसे आपको कहीं से भी मान लो ये कपड़े को मशीन से उतारना है, आप क्या करोगे, थोड़ा सा इस तरह से आगे लेके आओगे और यहाँ पर देखना पीछे ये कटर दिया हुआ है, ठीक है। इस कटर पे आप इस तरह से रख दोगे, धागा कट के बाहर आ जाएगा, आपको बार बार कैंची यूज करने की जरूरत नहीं है। तो ये तो हो गया ओवरऑल इस silai machine के बारे में। एक दो चीजें और रह जाती हैं, उसको भी मैं बता देता हूँ। जैसे हम यहाँ पर एक कपड़ा लेते हैं, इसको इस तरह से यहाँ रखेंगे, ये देखो। अब हम इसमें क्या कर रहे हैं, सिलाई चला रहे हैं। अब कभी-कभी होता क्या है कि जैसे हमको सिलाई को एकदम से घुमाने की ज़रूरत पड़ती है, मैं यहाँ पर आपको ला के समझाता हूँ, है ना। ये हमने इस तरह से रखा, अब हम इसको इस प्रकार से फोल्ड करेंगे, ये देखिए। तो जब फोल्ड करेंगे और यहाँ से जब हम सिलाई को चलाएंगे तो ये तो भाई हाई स्पीड मशीन है, भगने लगेगी। हमको एक एक दो दो टाँके चलाने हैं तो हम इसका यूज करेंगे। ये देखो यहाँ पर एक छोटा सा बटन दिया हुआ है, इसको आप एक बार प्रेस करेंगे आपकी मशीन एक बार भगेगी, दो बार प्रेस करेंगे दो बार भगेगी, ठीक है। पैर से वापस से प्लेजर को ऐसे उठा लेंगे और ये देखो इस तरह से रख करके, अब जैसे मान लो एक दो टाँके चलाने हैं तो आप ऐसे चलाओगे एक एक बार दबा दबा के, और नहीं तो फिर सीधा ऐसे बढ़ा दोगे। यहाँ पर एक फंक्शन और दिया हुआ है, यहीं पर, यहाँ पर लाइट का बटन है, ये देखो यहाँ से आप इसका लाइट चालू कर सकते हो। मान लो कि अंधेरे में आपको नहीं दिख रहा है, या आप भी मेरी तरह अगर कुछ वीडियोस वगैरह क्रिएट करते हैं, रील्स बनाते हैं, है ना, यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं, तो ये लाइट आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। तो ये ओवरऑल कुछ फंक्शंस थे इस silai machine के जो कि मुझे बहुत अच्छे लगे और मैंने सोचा कि आप लोगों को बता दूं।
अब फाइनली लास्ट में मैं एक चीज़ आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि इस silai machine में धागा कैसे डालते हैं पूरे मशीन पर और इसके बॉबिन पर, तो ये दोनों चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर देखो, इसको हम यहाँ से ओपन करेंगे और यहाँ देखना, यहाँ पर इसका बॉबिन केस डला हुआ है, तो इस प्रकार से हम इसको पकड़ के निकाल सकते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये इसकी बॉबिन बाहर आ गई। जब आप इस सिलाई मशीन को परचेस करते हैं तो इसके साथ में आपको दो तीन प्रकार के पेचकस, छोटे बड़े सब, और ये सिलाई मशीन की सुई, इससे एक और बड़ा पेचकस मिला हुआ है जो कि मैंने कहीं पर रखा है, ये छोटा पेचकस है, और ये तीन चार ये मिलते हैं, है ना, बॉबिन्स मिलते हैं, और डिब्बी एक ही मिलती है। ये देखिए, तो हमारे पास ये एक बड़ा पेचकस भी है, ये देखो ये वाला। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके बॉबिन में धागा कैसे डालना है। तो चलो नई फ्रेश बॉबिन लेते हैं, मैं इसमें आपको उसमें ऑलरेडी धागा है, इसमें डाल के दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको ये प्लेजर उठा के यहाँ से धागा बाहर कर देना है। अब मान लो कि आपको यही वाली धागा डालना है, ठीक है, तो आप इसको पूरा यहाँ से निकाल लोगे। मैं ये भी बताऊंगा कि यहाँ पर ये पूरे धागे कैसे जाएंगे, ठीक है। अभी पहले हम इसको यहाँ से पूरा बाहर कर देते हैं, ये देखिए। अब आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर ये लेके आना है और इसमें फंसाना है। देखो ये ऐसे फंसाने के बाद आप क्या करोगे, पहले मैं इसको काट देता हूँ, एक्स्ट्रा था ये। इसको आपको ना बॉबिन को पहले ऐसे थोड़ा सा भर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको इसको इसमें लगाना है ऐसे, और ये ऐसे लॉक कर देना है, ठीक। अब आप क्या करोगे, मशीन को चलाओगे। ये देखिए, ये यहाँ से हल्का सा ऊपर करते हैं, ये देखो इस तरह से जब आप इसको चलाओगे, जितना स्पीड चलाओगे उतना तेजी से आपका ये बॉबिन भरेगा। अब इसमें मजेदार फीचर ये है कि आपका बॉबिन अगर कंप्लीट भर गया ना तो वो ऑटोमेटिक से धागा भरना छोड़ देगा। आप थोड़ा सा वेट करें और देखें इसको किस तरह से ऑटोमेटिक से ये भर रहा है, आपको कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं है। अभी देखना ये पूरा भरने के कगार पे है, जब भर जाएगा ये देखिए इसने छोड़ दिया। अब आप कितनों भी मशीन के चलाओगे ये भरने वाली नहीं है, बस इतना ही भरेगा, ठीक है। उसके बाद आप इसको यहाँ से निकाल लो, धागा यहाँ से कटिंग कर लो। कटिंग करने के बाद आपको क्या करना है, ये इसकी डिब्बी है, इस पर आप इस तरह से ले जाके रखो। ये नॉर्मल अम्ब्रेला या छोटी, ये umdrella machine की तरह है, ठीक है। इसको आप इससे खोल सकते हो, बिना खोले भी जिनका अनुभव हो जाता है वो लोग फटाक से डाल देते हैं। ये इस तरह से रखना है और बॉबिन को फंसा देना है। तो ये तो आपका नॉर्मल हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं कि भाई ऊपर धागा कैसे भरना है, तो उसके लिए आपको यहाँ से निकालना पड़ेगा। ये जो चीज़ दिया हुआ है ये सिर्फ बॉबिन पे धागा भरने के लिए दिया है, है ना। ये आपको ऊपर यहाँ पे फंसाने के लिए कोई भी काम नहीं, नहीं आएगा। अब ये जो धागा है इसको हम पहले कट कर लेते हैं, फुचड़ा वगैरह निकला रहता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखो ये दो सिस्टम दिए हुए हैं, आप इसको भी पूरा देख सकते हैं किस प्रकार से ये फिट हुआ है, है ना। यहाँ पर या फिर यहाँ पर आपको धागे का जो रील है उसको रखना है। उसके बाद ये इस टाइप से ये छोटे से होल में आपको लेके आना है, ठीक। उसके बाद यहाँ से आप इसको एक बार रिपीट करेंगे यहाँ से, ये देखो। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर भी एक छोटा सा होल दिया है, इस होल पे डालना है ऐसे। उसके बाद इसको ऐसे घुमाना है। देखो यहाँ पर फंसाना होगा, ये जो चीज़ है ना ये छोटा बड़ा करके यहाँ पर दो तीन दिया हुआ, ठीक है। ये यहाँ पर हमने लाया, उसके बाद हम क्या करेंगे, ये इस तरह से, या फिर आप इसको ऐसे भी फंसा सकते हो, देखो ये इस तरह से, ठीक है। उसके बाद ये धागा आप एक हाथ से यहाँ पे पकड़ना, क्योंकि नहीं तो फिर दिक्कत जाता है। ये ऐसे घुमा के ऐसे फंसा लेना, ठीक है। अब यहाँ तक लाने के बाद यहाँ पर आपको ये जो चीज़ दिया है इसमें लेके जाना है, ठीक है। अब यहाँ पर आप इसका यूज़ कर भी सकते हो, अगर इसको अंदर रखना है धागे को तो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ तक लाने के बाद एक यहाँ फंसाना है, फिर एक यहाँ इस तरह से फंसाना है, देखो ऐसे। उसके बाद एक बार फिर से धागे को कट करना है ताकि वो फुचड़े वगैरह निकले रहते हैं वो सही हो जाए। उसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा होल दिया, देखो इस होल पे, ये जो होल है इस पे आपको डालना है। ये देखिए जैसे ही पार होगा ऐसे खींच लेना, और उसके बाद फाइनली आप इसको ले जाके सुई के होल में डालेंगे। तो ये देखो एक्चुअल में ना कभी-कभी ये जो लाइट्स हैं ये आपको डिस्टर्ब भी करती हैं, तो आप इस लाइट को यहीं से ऐसे ऑफ भी कर सकते हैं। अब क्या करना है, जैसे मैंने बताया कि आपको मशीन को ज़्यादा नहीं चलाना है, एक टाँका लेना है, तो धागा उठाने के लिए तो एक ही बार की ज़रूरत पड़ती है, नीचे का धागा लाने के लिए एक बार ऐसे दबाएं और ऐसे उठा लें, ठीक है। फिर प्लेजर को उठाएं पैर से और धागे को पीछे डाल दें। अब आप इस मशीन को कंप्लीटली चला सकते हैं। और एक लास्ट चीज़ मैं आपको बता देता हूं कि ये जो मशीन है आप जितना मर्जी, जैसे ये दो फोल्ड ऑलरेडी है, ये हमने चार कर दिया, ये छः फोल्ड कर दिए, ये आठ कर दिए, ये दस कर दिए और ये बारह कर दिए। आप देख रहे हैं कितना मोटा हो चुका है। अब हम इसको सीधा यहाँ लेके आएंगे और मैं आपको यहाँ पर सिलाई चला के दिखाता हूँ। ये देखो, ये देखिए एकदम फिनिशिंग के साथ सिलाई चल के आई है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये था फ्रेंड्स ओवरऑल एक रिव्यू daisen sewing machine का, जो कि मैंने अभी रिसेंटली परचेस किया है। अगर आपको भी परचेस करना है, इसका कोई भी फंक्शन आपको अगर जानना है तो ये वीडियो मैंने बना दी है। अगर आपको परचेस करना है, डिस्प्ले पे हमारा व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, डिस्क्रिप्शन पे भी मैं छोड़ दूंगा, आप लोग इसको परचेस कर सकते हैं। और डाइसन एक बहुत ही अच्छी ब्रांड है, इसका मशीन मैं यूज़ करके देखा, मैंने इसका पूरा इंस्टॉलेशन भी खुद से किया है अपने हाथों से। तो अगर आप इस मशीन को परचेस करेंगे, आपको मैं ये पूरा बता दूंगा कि ये इंस्टॉलेशन भी कैसे करना है, उसके ऊपर भी एक प्रॉपर वीडियो आ जाएगी। और इसका आप पूरा ओवरऑल लुक देख सकते हैं कि ये मशीन आपको कैसी लग रही है, खूबसूरत भी है, बहुत शानदार मशीन है। इसका ये डिस्प्ले मुझे काफ़ी पसंद आया। आई होप आप लोगों को ये कंप्लीट रिव्यू पसंद आया होगा। अगर ये मशीन आपको परचेस करनी है, आप परचेस कर सकते हैं, डिस्प्ले पे नंबर है, उसके पूरा डिटेल, पूरी इंक्वायरी ले सकते हो और इस मशीन को मंगा सकते हैं, ठीक है। तो आज की ये वीडियो यहीं तक थी। आप लोग लगातार मुझसे सवाल करते रहते थे कि कौन सी silai machine ले सर, तो मैंने सोचा कि आजकल chhoti silai machine या अम्ब्रेला बहुत कम ही लोग यूज कर रहे हैं, जिनके पास बजट नहीं है खासकर वो लोग यूज़ करते हैं, लेकिन जिनके पास बजट है ना, इस तरह की इंडस्ट्रियल मशीन लो, इससे आपका समय भी बचेगा। और खासकर वे लोग लें जो लोग tailoring वर्क करते हैं, जो लोग डेली कपड़े बनाते हैं, ये उनके लिए नहीं है जो कभी कभार बनाते हैं, है ना। इसमें और बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको बता सकता हूँ। जैसे ये जो मशीन है, पहले मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, तो यहाँ पर जैसे ही ऑफ करेंगे यहाँ पे ऑफ लिख के आता है, देखो उसके बाद ये बंद होता है, ठीक है। और ये जो मशीन है इसको आप इस तरह से उठाएंगे, और यहाँ रख देंगे। तो इसमें ये पूरी ऑयलिंग हुई रहती है। यहाँ पर देखो इसमें ऑयल अभी थोड़ा सा कम है, मैंने नहीं डाला है। ये हाई पे रहना चाहिए हमेशा, अभी ये हल्का सा कम है, लो पे है, ठीक है। तो इसमें मशीन में हमेशा ये ऑयल होना ज़रूरी है। ये ऑयल कब चेंज करना पड़ता है, अभी देखो एकदम क्लियर दिख रहा है ऑयल, है ना, व्हाइट कलर का। अगर ये हल्का पीलापन आ जाए तो आप समझ जाना कि ऑयल चेंज करने का टाइम आ गया है, और जब पूरा पीला हो जाता है तो आपको इसको चेंज कर देना चाहिए। तो बस इसमें यही है और इसमें कुछ भी नहीं है। आई होप आप लोग को ये जो वीडियो है पसंद आया होगा। ये मशीन परचेस करना चाहते हो, मैं रिकमेंड करता हूँ जिन जिन लोगों को silai machine लेनी है, इन्वेस्ट एक ही बार करना है तो आप इस तरह की मशीनों पर इन्वेस्ट करो, बहुत ही ज़बरदस्त है, है ना। आजकल वो छोटी सिलाई मशीनों का टाइम रह गया, अब नहीं है। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करना, शेयर करना, और मैं Rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो पे नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।